Two wires of diameter 0.25 centimetre, दोनों का डायमीटर सेम दिया है तो जो रेडियस है वो इसका हाफ हो जाएगा, राइट। मैंने कैलकुलेशन लिख के रखा है। And other made up of brass, एक स्टील का है एक ब्रास का है, are loaded as shown in figure. The unloaded length of steel wire, जो स्टील वायर की जो लेंथ है वो दी है 1.5 मीटर एंड ब्रास वायर है उसकी 1 मीटर दी है। स्टील का Young's modulus two into ten raise to eleven है, ब्रास का हमें दिया है 0.91 into ten raise to eleven, उसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं 9.1 into ten raise to ten, right. हमें दोनों वायर में कितना एलोंगेशन होता है वो ढूंढना है। तो देखिए दोनों का डायमीटर सेम है, रेडियस सेम हो जाएगा, दोनों का एरिया भी सेम हो जाएगा जो मैंने कैलकुलेट करके यहाँ रखा है। अभी दोनों की लेंथ जो दी है वो डेटा भी यहाँ रखा है, ये स्टील के लिए है, ये वाला जो ब्रास के लिए है। तो हमें Young's modulus के लिए पता है y is equals to हो जाए, y is equals to हो जाएगा एफ बाई ए, यहाँ डेल्टा एल बाई एल, हमें एलोंगेशन चाहिए, डेल्टा एल हो जाएगा हमारा F L by Y A, okay. तो यहाँ जो है हम पहले निकालते हैं स्टील के लिए, तो स्टील के लिए force on steel into length of the steel wire, Young's modulus of the steel wire, और ये हो गया हमारा एरिया, राइट। अभी जो स्टील वायर है उस पर कितना फोर्स आता है, तो हम फ्री बॉडी डायग्राम करते हैं तो देखो ये जो वाला, ये वाला वायर है उस पर इतना जो पार्ट है वो फोर्स देता है, उसमें से ये वाला पार्ट तो मासलेस है, तो ये वाला पार्ट है उसका मास 4 है, इसका 6 है, तो यहाँ कितना टोटल फोर्स आएगा, six plus four ten K G है उसका वेट बराबर आएगा। तो जो टेन के जी मास है उसका वेट कितना हो जाएगा, W is equals to M into G, और ये जो वेट है वही तो फोर्स है, तो एम जी, अभी टोटल मास कितना है सिक्स प्लस फोर यानी टेन इंटू जी, तो यहाँ देखो टेन इंटू जी, जी की वैल्यू भी टेन ली है, और लेंथ है इस पार्ट की वो है 1.5, Young's modulus two into ten raise to eleven, और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जो हमने यहाँ कैलकुलेट करके रखा है, मैंने राउंड ऑफ करके रखा है इजी कैलकुलेशन करने के लिए, राइट। तो यहाँ आराम से कट हो जाएगा, टू फाइव ज़ा टेन और ये टेन कैंसिल, तो बचा 1.5, सो 1.5, ये यहाँ है eleven minus six, right, eleven, minus six करते हैं तो हमें जो पावर मिलेगा, uh, वो मिलेगा ten raise to minus five, और यहाँ एक टेन है तो माइनस फाइव प्लस वन यानी माइनस फोर, तो स्टील में इतना एलोंगेशन आ जाएगा। और ब्रास है उसके लिए भी कैलकुलेशन करते हैं तो सेम, फॉर्मूला लगेगी, बट यहाँ फोर्स ऑन ब्रास वायर आएगा, लेंथ ऑफ ब्रास वायर और Young's modulus of brass wire और एरिया। तो अगर हम ब्रास वायर की बात करते हैं तो जो ब्रास वायर है उसकी लेंथ इतनी है और ये वाला जो हिस्सा है वही इस पर फोर्स लगाता है, तो कितना लगाएगा, F equals to M G, weight बराबर, मास कितना है सिक्स, जी कितना है टेन, तो सिक्स इंटू टेन, उस वायर की जो लेंथ है वो वन मीटर है, Young's modulus और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, इसको कैलकुलेट करते हैं तो आंसर आएगा one point three one ten raise to minus four. तो कौन सा ऑप्शन है, स्टील में 1.5 वाला, ये वाला, और ब्रास में 1.31 वाला। So option one is correct.